उत्तर प्रदेश के जन्पत जालोन के आटा थनक्षेत्र के ग्राम संधी में बाइक सवार युगकों एक सफाई कर्मचारी के साथ की हौकी से मारपीट मार्पीट के दौरान सफाई कर्मचारी के सिर पर आई गंभीर चोटें गंभीर चोटों के कारण सफाई कर्मी की हुई मौत बतक के पिता ने बताया मेरा बेटा सची वाले में सफाई का कारी कर रहा था तभी तीन युवक मोटर साइकल पर आए और हौकी डिंडे से मेरे बच्चे को मार डाला सूचना पर पहुंची पुलिस ने इस शव को कब्जे में लेकर पोस्माटन के लिए जिलास पताल भेज़ दिया है वही मिले तत्यों के अधार पर पुलिस जाच में जुटी है देखे ये रिपोर्ट साकिश कुमार आपके बच्चे के साथ क्या गड़ना हुई है हमारे बच्चे का गड़ना हुई कि गिराम पंच्चा संजी में सपाई कर्मी के पतपत कैनात है हमारे बच्चे को जान पर उहीं पर मार दिया मारने के बाद में और जो संतोल लड़का था उसके यहां पर हुपी एक मारी है बागी वो अपना जाए गे कमरे का अंदर भी कुंडी लगा बंद करके अपना बंद हो गए और बाग गए जो उन्होंने पहुंड गया फिर पर दान जी आए मोके पर तर दानजीना में पौन किया हम तोरण मोटर स्केल वहां पर पहुंड गया है किया हुए् बच्चे के साथ बच्चे के साथ होंकी से मार कुंडू है बहुत उसकि आहलाट एकुक्डर म कंबीर कर दी वहें पर मार के गिरा दिया जान जमाल दिया उसको गड़ना होई आपके लिए नड़की ने पोता जूटी करने गया था संदी संदी में एक और था उसका साथी बू अंदर काम कर रहा था और मेरा पोता बाहर वाले कमरे में पोच्छा लगा रहा था तीन लोग आए उन्होंने पूंचा कि हमांशू है तो वो अंदर वाला जो जाड़ू लगा रहा था उसने खाया कि हाँ है उसको बहार बुलाया बहार बुला के उसको मानने लगे पर तीनों लोग घसीट के उसको कमरे के अंदर ले गए वस हौंकी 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 उसको मारा उसका सर फाट डाला हाथ पैर चोड डाल तीनों लोगने लाद गूंचे चलाए पता नहीं किया उसके सर में मार दिया बेहोस हो गिया जब मर गिया जब उनों ने हमको कवार थी मेरा सोला साल का पेटा था कहां पर क्या किस पोश्ट पर था क्या काम करता था कि अधिक पर दोटी करने का आधा किराम पंच्याद किराम अज कहल लगा कि भापा कल ते वहार है कोई घाल भी हुआ है और साथी उसका कोई साथी हुआ है यह और थास्टन तोस नाम का है ज़्यादा घाल नहीं है सियासा तुपी की है किस लोगों ने कौन लोग थे यह कुछ जानकरी है अपको पूरी स्यासा तुमको बताएगा जो अभी घाल पड़ा है अस्पतार में जो उसी की ब्यान से कि लिए रोएगा उसी से पूरे ब्यान लीजिए आप